दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे Cardinal Telesphore P Toppo, उसकी राजनीतिक लड़ाई, धार्मिक लड़ाई और सामाजिक लड़ाई और संघर्ष की कहानी एवं उनके पार्थिव शरीर कब दफनाई जाएगी, कहां दफनाई जाएगी, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आजकल दुनिया में ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो उच्च पद हासिल करने के बाद भी असहायों, गरीबों और आदिवासियों की सहायता करते हैं या उनके हक के लिए लड़ते हैं। लेकिन जब ऐसे व्यक्ति का निधन हो जाता है तब सब लोग मिलकर उस व्यक्ति का सम्मान करते हैं और उनकी शोक यात्रा को एक प्रसिद्ध व्यक्तियों की तरह बना देते हैं। आदिवासियों के पहले कार्डिनल होने के साथ साथ असहायों, गरीबों और आदिवासियों की सहायता भी करते थे। उनका नाम टेलिस्फोर प्लासिडस टोप्पो है। Cardinal telesphore P Toppo Bharat से प्रथम आदिवासी कार्डिनल थे और आदिवासियों के हित के सवालों पर राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मंच पर लगातार मुखर रहे। उन्होंने वैश्विक कलीसिया में झारखंड की बहुसंख्यक स्थानीय आदिवासियों की कलीसिया को मजबूत पहचान दिलाई। उन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय चर्च के कई महत्वपूर्ण पद पर योगदान दिया था। वे दो बार Conference of Catholic Bishops of India CCBI के अध्यक्ष रहे। वेटिकन के पोंटिफिकल काउंसिल फॉर कल्चर के सदस्य, वेटिकन के अंतर्धार्मिक संवाद के लिए बनी पोंटिफिकल काउंसिल के सदस्य और वित्त सतर्कता आयोग के सदस्य भी रहे। झारखंड बिशप्स और मेजर सुपीरियर फोरम के अध्यक्ष, क्षेत्रीय बिशप परिषद के अध्यक्ष, bishop friends of Focolare movement के सदस्य और संत अल्बर्ट कॉलेज धर्मशास्त्र संकाय के चांसलर भी थे। पोप जॉन पॉल द्वितीय के 3 फरवरी 1986 के रांची आगमन में उन्होंने अहम भूमिका निभाई थी। वे कुड़ुख, सादरी, मुंडारी, हिंदी, अंग्रेजी, लैटिन, इटालियन व जर्मन भाषाओं के अच्छे जानकार थे। गुमला में 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था जन्म। उनका जन्म गुमला, चैनपुर के झड़गांव में 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को सामान्य मसीही उरांव कृषक परिवार में हुआ था। गांव के स्कूल में प्राथमिक शिक्षा पाने के बाद संत जेवियर्स कॉलेज रांची से बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की। रांची विवि से इतिहास में एमए किया। संत अल्बर्ट कॉलेज रांची व उर्बानियन विवि रोम में धर्म शिक्षा ली। 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को स्विट्जरलैंड के हिम्मलरीड में उनका पुरोहिताभिषेक हुआ था। इसके बाद बतौर सहायक शिक्षक तोरपा के संत जोसेफ स्कूल में कार्य शुरू किया।
वहां लीवंस सेंटर के संस्थापक निदेशक भी बने। 7 अक्टूबर 1978 को उन्हें दुमका का बिशप बनाया गया। 7 अगस्त 1985 को रांची महाधर्म प्रांत की जिम्मेवारी मिली। 21 अक्टूबर 2003 को उन्हें कार्डिनल बनाया गया। उन्होंने 33 साल तक रांची के आर्चबिशप के रूप में अपनी सेवा दी। उनका आदर्श वाक्य प्रभु का मार्ग तैयार करो था। अपना नाम पसंद नहीं था। बचपन में उन्हें अपना नाम पसंद नहीं था। वह सोचते थे कि तेलेस्फोर किसी संत का नाम नहीं है। उन्हें बाद में पता चला कि तेलेस्फोर एक संत, संत पिता और एक शहीद हैं। इसी संत पिता ने पवित्र मिस्सा में महिमा गान की शुरुआत की थी। उस समय वे बहुत खुश हुए थे। बचपन में लोग समझते थे कि यह बच्चा कभी बोल नहीं पाएगा, पर बाद के दिनों में उन्होंने कई राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मंच पर मुखरता से अपनी बात रखी। कार्डिनल ने कई सपने पूरे किए, कुछ रह गए अधूरे। आर्चबिशप कार्डिनल ने स्थानीय कलीसिया के लिए कई सपने देखे थे, जिनमें कई पूरे हुए और कई का पूरा होना बाकी है। उन्होंने रांची में सीबीसीआई का मेडिकल कॉलेज व अस्पताल खोलने का सपना देखा था, जो वर्तमान में मांडर में Father Constant Levens Hospital and Research Centre के रूप में मौजूद है। उनके प्रयास से राजा उलातू चर्च को माइनर बसेलिका का दर्जा मिला। वे रांची में एक इंजीनियरिंग और एक लॉ कॉलेज भी चाहते थे। उन्होंने हमेशा एक सुगठित मसीही समुदाय का सपना देखा और चाहते थे कि लोग हर क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करें। सरना धर्म कोड की मांग का समर्थन किया था। प्रभात खबर को 14 अक्टूबर 2015 को दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि यदि प्रकृति पूजक आदिवासी सरना धर्म कोड की मांग कर रहे हैं तो यह उन्हें मिलना चाहिए। 7 अक्टूबर 2016 को उन्होंने कहा था कि आदिवासियत धर्म पर आधारित नहीं है, हम जन्म से आदिवासी हैं और इसे कौन बदल सकता है। धर्म के मामले में संविधान ने अंतःकरण की स्वतंत्रता की बात कही है। आदिवासी देश के किसी भी हिस्से में जाए, वह आदिवासी ही है। यदि किसी राज्य की सरकार उसे अनुसूचित जनजाति एसटी का दर्जा नहीं देती है तो वह दूसरी बात है, पर उसकी आदिवासियत की पहचान होनी चाहिए। अनुसूचित जाति एससी ईसाइयों को भी अनुसूचित जाति का लाभ मिलना चाहिए, क्योंकि यह यह मानवाधिकार की बात है। धर्मांतरण के मुद्दे पर मोदी से की थी बात। धर्मांतरण के मुद्दे पर वे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी रांची में मिले थे। वीर बिरसा मुंडा हवाई अड्डा में आर्चबिशप टोप्पो ने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात कर ईसाई मिशनरियों के ऊपर हो रहे अत्याचार और हमलों पर चिंता जताई थी। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से मॉब लीचिंग पर रोक लगाने की मांग की थी। यही नहीं, उन्होंने ईसाई मिशनरी शिक्षण संस्थानों को मिलने वाली एफसीआरए अकाउंट पर से रोक हटाने की मांग की थी। मोदी ने आर्चबिशप telesphore P Toppo को आश्वस्त करते हुए कहा था कि जरूर मदद करेंगे। आर।
बिशप कार्डिनल टोप्पो ने प्रधानमंत्री से कहा था कि धर्मांतरण जैसे गंभीर विषय पर राष्ट्रीय स्तर की बैठक बुलाई जाए। सभी ईसाई धर्मगुरुओं और संगठनों से बैठकर विचार विमर्श किया जाना चाहिए। प्रकृति के साथ संबंध पर देते थे जोर। कार्डिनल ने 24 अप्रैल 2016 को कहा था कि झारखंड के लोग जैव विविधता और मनुष्य व प्रकृति के एक दूसरे के साथ रिश्ते को स्वाभाविक रूप से सीखते हैं। आदिवासी पूर्वजों ने कभी लालच नहीं किया, प्रकृति से सिर्फ जरूरत के हिसाब से लिया, उनकी अर्थव्यवस्था जरूरतों पर आधारित है। जीवन का दर्शन कभी प्रकृति का दोहन नहीं रहा, पर आज हमारा प्रकृति के साथ वह संबंध कहाँ चला गया है। शायद हमारे पास राजनीतिक ताकत नहीं है, पर हम प्रकृति के दोहन, मानव के शोषण और लालच पर आधारित अर्थव्यवस्था के खिलाफ अपनी आवाज जरूर बुलंद करें। राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के इन पदों पर रहे cardinal. Conference of Catholic Bishops of India CCBI के दो बार अध्यक्ष रहे। वेटिकन के पोंटिफिकल काउंसिल फॉर कल्चर के सदस्य, वेटिकन के अंतर धार्मिक संवाद के लिए बनी पोंटिफिकल काउंसिल के सदस्य, वेटिकन वित्त सतर्कता आयोग के सदस्य भी रहे। झारखंड बिशप्स और मेजर सुपीरियर फोरम के अध्यक्ष, क्षेत्रीय बिशप परिषद के अध्यक्ष, Bishop Friends of Focolare Movement के सदस्य, संत अल्बर्ट कॉलेज धर्मशास्त्र संकाय के चांसलर भी थे। 7 अक्टूबर 1978 को उन्हें दुमका का बिशप बनाया गया। 7 अगस्त 1985 को रांची महाधर्म प्रांत की जिम्मेवारी मिली। 21 अक्टूबर 2003 को उन्हें कार्डिनल बनाया गया। 33 साल तक रांची के आर्चबिशप के रूप में अपनी सेवा दी। झारखंड के Cardinal Telesphore P Toppo का निधन हो गया है। यह जानकारी बिशप फेलिक्स टोप्पो की ओर से दी गई है। बताया गया है कि कार्डिनल लंबे समय से बीमार थे। उन्होंने शाम को तीन दशमलव चार पाँच बजे मांडर के Constant Levens Hospital and Research Centre में अंतिम सांस ली। वह चौरासी साल के थे। उन्होंने ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांति की कामना की है। बिशप फेलिक्स ने कहा कि कार्डिनल ने छोटा नागपुर में चर्च के विकास में अहम भूमिका अदा की थी, उसको कभी नहीं भुलाया जा सकता। रांची कैथोलिक आर्च डायोसिस की ओर से बताया गया है कि कार्डिनल टोप्पो को पार्थिव शरीर फिलहाल मांडर के हॉस्पिटल लिवेंस की मॉर्चरी में ही रखा है। 10 अक्टूबर को उनके पार्थिव शरीर को संत मैरी महागिरजाघर में लाया जाएगा, जहां अपराह्न तीन बजे से रात आठ बजे और 11 अक्टूबर को सुबह छह बजे से दोपहर 12 बजे तक श्रद्धालु उनके दर्शन कर सकेंगे। 11 अक्टूबर को ही रांची के लोयला ग्राउंड में सामूहिक रूप से प्रार्थना की जाएगी। इसके बाद 11 अक्टूबर को संत मैरी महागिरजाघर में अंतिम संस्कार होगा।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो सिंपली को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।